हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका struggle study academy में। सो, दोस्तों आज हम लोग देखेंगे motion in a straight line, है ना, chapter 3। और इसमें हमने पार्ट 1 जो है अपलोड कर दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, ठीक। और उसमें जो है हमने पढ़ाया था पथ, पथ की लंबाई के बारे में बताया था, विस्थापन क्या है, अच्छी तरह से हम लोग अध्ययन किए थे उसमें, है ना। तो ये हमारा जो है motion in a straight line का, यानी सरल रेखा में गति का पार्ट 2। तो देखिए इसमें जो टॉपिक नेक्स्ट निकल के आता है हमारा औसत चाल एवं औसत वेग। तो देखिए औसत चाल और औसत वेग को समझने से पहले हमको चाल को समझना पड़ेगा, ठीक है, कि चाल क्या होता है, ठीक। चाल में भी बहुत सारा चाल हो जाता है हमारा, असमान चाल हो जाता है, पर फिर समान चाल हो जाता है, इसी तरह बहुत सारा चाल होता है, ठीक है। तब लास्ट में आता है हमारा औसत चाल, और उससे बहुत सारा रिलेटेड मैंने टॉपिक बढ़िया से और उसके लिए notes बहुत बढ़िया से प्रिपेयर किया है आपके लिए, ठीक है, कि आपका जो प्रिपरेशन है वो अच्छी तरह से हो सके, राइट। तो आप notes कॉपी पे बनाते रहिएगा इस वीडियो के माध्यम से, है ना। और मैं इसी तरह अपलोड कर रहा हूँ वीडियो बहुत तेज़ी से कि ताकि स्टूडेंटों का बहुत सारा भलाई हो सके, है ना। तो देखिए यहाँ पर कि औसत चाल को समझने से पहले हम लोग चाल को समझेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि चाल क्या है। चाल को हम लोग स्पीड कहते हैं, राइट। स्पीड मीन्स क्या होता है, चाल होता है। तो देखिए चाल को हम लोग समझते हैं कि कोई भी वस्तु जो है प्रति एकांक समय में, यानी यहाँ पे लिखा हुआ है कि किसी गतिमान वस्तु द्वारा प्रति एकांक समय में तय की गई दूरी को वस्तु की चाल कहते हैं। एकांक समय का मतलब समझते हैं, जो चा-, जो समय है हमारा, टाइम, जो टाइम है वो एक इकाई हो, है ना। अब मान लीजिए सेकंड में होगा या मिनट में होगा, कुछ में भी हो, है ना। एकांक समय हो यानी कि एक इकाई, तो एक सेकंड में जितना चाल चलेगा वस्तु, है ना, उसे ही हम लोग क्या कहेंगे, चाल कह देंगे। यानी एकांक समय में जितना दूरी, सॉरी दोस्तों, एकांक समय में जितना दूरी तय करता है वस्तु, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, चाल कहते हैं। तो ध्यान में रखिएगा आप लोग, चाल बराबर क्या हो जाता है, चाल बराबर यहाँ पर लिख दिए हैं हम कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा में समय, ठीक है। तो फिर से याद कर लीजिए इसे। तो एकांक समय में तय की गई दूरी को वस्तु की चाल कहते हैं। और आप अच्छी तरह से अगर इसे सजा के लिखेंगे तो किसी गतिमान वस्तु द्वारा प्रति एकांक समय में तय की गई दूरी को वस्तु की चाल कहते हैं। और चाल बराबर क्या होता है, तो दूरी बटा समय अंतराल, है ना, समय में समय होता है। अब देखिए इसका एसआई मात्रक भी आ जाता है, दूरी का बताइए, दूरी का एसआई मात्रक क्या होता है? तो मीटर, क्योंकि दूरी क्या है, एक प्रकार का लंबाई है, तो लंबाई का मात्रक क्या होता है? मीटर, और समय का सेकंड। तो हम बोलते हैं कि चाल का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? मीटर प्रति सेकंड। ये जो बटा होता है ये प्रति को बताता है, है ना। सो इससे रिलेटेड जो है हमने लिख दिया है। और अब आप देखिए कि दूरी हमारा एक अदिश राशि है और समय भी क्या है, एक अदिश राशि है। तो इन दोनों के यानी हम कहते हैं कि भाग, जब दूरी में भाग दिया जाता है समय से तो वो हमारा एक अदिश राशि ही प्राप्त होता है, है ना। और अदिश सदिश क्या है उसके लिए भी मैं वीडियो बनाऊंगा उसका चैप्टर में, है ना, जो कि आपका क्लियर आउट हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे सिंपली आप जान लीजिए कि अदिश किसे कहते हैं, तो जिसमें दिशा नहीं हो केवल परिमाण हो उसे अदिश कहते हैं। और सदिश क्या होता है, तो जिसमें दिशा के साथ साथ क्या हो, परिमाण हो, है ना, यानी परिमाण के साथ साथ दिशा भी हो, उसे हम लोग सदिश राशि कहेंगे। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चाल एक क्या हो जाएगा, तो अदिश राशि होगा, और इसका एसआई मात्रक जो होता है क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड। और विमीय सूत्र क्या हो जाएगा, तो विमीय सूत्र तो आप लोग पहले चैप्टर में निकालना सीख गए होंगे, है ना। इस अध्याय में आने का मतलब हो गया कि आप विमीय सूत्र जान चुके होंगे। जैसे दूरी का विमीय सूत्र हम पूछे कि दूरी को किस में मापा जाता है, बीमा क्या होता है इसका विमीय सूत्र, तो आप बताएंगे एल, है ना। दूरी क्या है, एक प्रकार का लेंथ है, लंबाई है, तो इसका विमीय सूत्र क्या होगा, एल, और समय का क्या होगा, टी। तो बटा में टी रख दिया हमने, ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, एल टी माइनस वन, है ना, इसका घात वन होता है। सो यहाँ पे हमने वही लिख दिया है, यहाँ पर विमेय सूत्र क्या हो जाएगा, L T minus one, right. अब देखिए यहाँ पर आ जाता है क्या, अब आ जाता है हमारा चाल का प्रकार, है ना। ये तो हमने चाल के बारे में डिस्कस कर लिया, अब देखेंगे हम लोग चाल का प्रकार, टाइप्स ऑफ स्पीड। तो देखिए चाल जो होता है कई प्रकार का हो जाता है, एक समान होता है, असमान होता है, है ना। तो चलिए बारी बारी से हम लोग देख लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे चाल को केवल दो प्रकार में ही रखा गया है, एक समान चाल और असमान चाल, है ना। तो देखिए पहले हम लोग देख लेते हैं, या परिवर्ती चाल भी उसे कहते हैं। सो यहाँ पे देखिए पहला नंबर आ जाता है एक समान चाल, जिसे हम लोग कहते हैं यूनिफॉर्म स्पीड। अब देखिए यूनिफॉर्म स्पीड क्या होता है या एक समान चाल क्या होता है, तो जब कोई वस्तु समान समय अंतरालों में समान दूरियां तय करती है, चाहे समय अंतराल कितना ही सूक्ष्म यानी छोटा क्यों ना हो, तो उसकी चाल एक समान चाल कहलाती है। फिर से समझ लीजिए कि जब कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है, समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है, चाहे वो समय कितना भी छोटा क्यों ना हो, तो उसकी उस चाल को हम लोग क्या कहते हैं, एक समान चाल, राइट। तो अब आगे देखते हैं दूसरा चाल का जो दूसरा टाइप है हमारा असमान चाल, और जिसे हम लोग कहते हैं असमान चाल या परिवर्ती चाल, या हम लोग इसे कह सकते हैं नॉन यूनिफॉर्म और वेरिएबल स्पीड, है ना। तो देखिए इसे हम लोग पढ़ते हैं कि ये क्या होता है।
तो जस्ट अगर आपको एक समान चाल अगर कंप्लीट है, मैंने क्या बोला यहाँ पे, जब कोई वस्तु समान समय अंतरालों में समान दूरियाँ तय करे, तो यहाँ पे हो जाता है असमान चाल में परिभाषा कि जब कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरियाँ तय करती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग परिवर्ती चाल कहते हैं या असमान चाल कहते हैं। ठीक, तो चलिए इसको देख लेते हैं हम लोग अच्छी तरह से। तो यहाँ पर लिखा हुआ वही कि जब कोई वस्तु समान समय अंतरालों में भिन्न भिन्न यानी अलग अलग दूरियाँ तय करती है, चाहे समय अंतराल कितना ही सूक्ष्म या छोटा क्यों ना हो, तो उसकी चाल असमान या परिवर्ती चाल कहलाती है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर कि असमान चाल का भी टाइप हो जाता है ना, ये भी दो प्रकार का हो जाता है। तो एक होता है हमारा तात्क्षणिक चाल और दूसरा हो जाता है हमारा औसत चाल। ठीक, तो वही यहाँ पे लिखा गया है, किसी वस्तु की असमान चाल को दो प्रकार से व्यक्त किया जाता है। किसी भी असमान चाल को, कोई भी वस्तु है अगर असमान चाल चलता है तो मात्र वो दो ही प्रकार से चल सकता है, एक जो है औसत चाल चलता है, दूसरा तात्क्षणिक चाल। तो अब चलिए हम लोग समझते हैं कि औसत चाल क्या होता है, राइट। तो औसत चाल कुछ इस प्रकार परिभाषित है हमारा। तो औसत चाल को परिभाषित करना बहुत ही आसान है दोस्तों, ठीक है। तो औसत चाल बराबर हो जाता है, खाली इस तरह आप औसत चाल को परिभाषित करेंगे कि कुल दूरियाँ तथा कुल समय अंतराल के अनुपात को, कुल दूरी तथा कुल समय अंतराल के अनुपात को औसत चाल कहते हैं, राइट। तो अब चलिए, ये औसत चाल किसका प्रकार है, असमान चाल का। तो समझ लेते हैं इसे कि असमान चाल से गतिमान किसी वस्तु द्वारा किसी निश्चित समय अंतराल में तय की गई कुल दूरी तथा कुल समय अंतरा, कुल समय का अनुपात वस्तु की औसत चाल कहलाती है। तो फिर से समझ लेते हैं दोस्तों, असमान चाल से गतिमान किसी वस्तु द्वारा किसी निश्चित समय अंतराल में तय की गई कुल दूरी तथा कुल समय का अनुपात, है ना, वही हमने बोला कि कुल दूरी तथा कुल समय का अनुपात क्या कहलाता है हमारा औसत चाल, राइट। चलिए, तो ये औसत चाल आप समझ गए होंगे। इस पे हम ये पूरा पढ़ा लेंगे, तो अभी आपको इस पर न्यूमेरिकल भी एक आध को करा देंगे कि ताकि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बढ़ जाए, है ना। तो अब देखिए, इससे महत्वपूर्ण तथ्य जो है जेईई मेंस में आ जाता है, ठीक है। अगर आप उसका भी अगर तैयारी करना चाहते हैं सो उसमें उससे भी रिलेटेड जो भी इसमें फैक्ट आता है औसत चाल से निकालने का, कई तरीके से औसत चाल निकाला जाता है ना। तो ये सारा कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक।
तो यहाँ पर देखिए मैं लिखा हूँ महत्वपूर्ण तथ्य, है ना, सम इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। तो यहाँ पर है कि यदि कोई कण, मान लीजिए कि T one T two T three dot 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 T N, समय अंतराल, समय अंतराल का मतलब समझते हैं, दो समयों के अंतर को ही समय अंतराल कहते हैं ना। तो वही कहा जा रहा है कि T one T two T three dot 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 T N समय अंतराल में क्रमशः दूरियां जो है S one S two S three dot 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 S N दूरियां तय करता है, तब उसका औसत चाल क्या होगा। तो औसत चाल बराबर क्या होता है, अभी हमने फॉर्मूला बताया, कुल दूरी बटा में कुल समय। अब बताइए कुल दूरी क्या है हमारा, तो S one S two S three dot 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 S N. तो ऊपर लिखेंगे हम लोग कुल दूरी का मतलब होता है योगफल, है ना, कुल का अर्थ होता है योगफल यानी जोड़, और दूरी का मतलब होता है जो दूरी है वो, है ना। तो दूरी क्या है एस वन, और कुल का मतलब जोड़, तो S one plus S two plus S three plus dot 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 plus S N. Upon में क्या हो जाएगा, कुल समय दिया हुआ है, समय क्या दिया हुआ है T one T two T three dot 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 T N. तो यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग T one plus T two plus T three dot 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 T N, है ना। अब देखिए ये पहला फॉर्मूला हो गया, फॉर्मूला तो मेन हमारा यही है, है ना, बस इसी पे बन रहा है। लेकिन ये देखिए अब फैक्ट नंबर दूसरा हमारा क्या कह रहा है कि यदि कोई कण we one चाल से कोई यात्रा पूरा करता है, है ना, मान लीजिए कि कोई कण है या कोई वस्तु है we one चाल से चल रहा है, है ना, और वो उस चाल से चलकर कोई यात्रा को पूरा कर लेता है। अब कह रहा है कि तथा we to चाल से वापस आता है। अब क्या करता है कि अब जब आता है वहाँ से तो we to चाल से चलता है, यानी अलग चाल से, तब उसका औसत चाल क्या होगा, तो औसत चाल को भी ए भी यानी कि चाल का एवरेज निकाल रहे हैं हम लोग, है ना। तो क्या हो जाएगा टू we one यानी कि पहले बार पूरा करने में, फिर दोबारा आने में जो चाल, जिस चाल से चला है ना, उन दोनों का गुणनफल दो we one we to बटा में V one plus V two, right. तो वी ए भी बराबर क्या हो जाएगा हमारा two V one V V two बटा में V one plus V two. तो ये हमारा हो जाएगा वापस आते समय औसत चाल, राइट। अब तीसरा हो जाता है फैक्ट नंबर कि यदि कोई कण T one T two T three dot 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 T N समय अंतराल में क्रमशः V one V two V three dot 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 V N चालों से गति करता है, है ना। मान लीजिए कि कोई कण है हमारा जो समय दिया हुआ है T one T two T three dot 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 T N, और वो चाल चल रहा है इसमें V one V two V three dot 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 V N, है ना, तब उसका औसत चाल क्या होगा। तो औसत चाल को अभी हमने बताया वी ए भी से सूचित करते हैं, है ना। ए भी का मतलब हुआ एवरेज, एवरेज ऑफ स्पीड। तो यहाँ पर स्पीड को भी से ही ले लेता हूँ मैं, तो ये क्या हो जाएगा, वी वन, वी वन के साथ गुणा करना है टी वन का, ठीक, फिर प्लस कर देना है, राइट। फिर वी टू का गुणा करना है टी टू के साथ, फिर plus V three T three plus dot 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 plus V N T N बटा में, अब समय अंतराल जो दिया हुआ, समय जो दिया हुआ है उन सभी का योगफल कर देंगे, यानी T one plus T two plus T three plus dot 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 plus T N, right. तो ये हमारा औसत चाल निकल जाएगा, है ना। अब देखिए इसी में कंडीशन हो जाता है कि मान लीजिए आपके पास दे दिया गया है कि टी वन बराबर टी टू बराबर टी थ्री बराबर मान लेते हैं हम लोग कि टी एन है, है ना, तो फिर क्या हो जाएगा औसत चाल। तो औसत चाल हमारा V one plus V two plus V three dot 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 plus V N बटा में एन हो जाएगा, राइट। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, है ना, ये सभी फैक्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग। अब यहाँ पे देखिए कि यदि कोई कण प्रथम टी समय वी वन चाल से तथा बाद में टी समय वी टू चाल से गति करता है तो वस्तु का औसत चाल क्या होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा आप कि यहाँ पे जो समय है उसको लेना ही नहीं है, है ना। केवल क्या करना है, अगर आपको चाल का औसत निकालना है तो वी ए भी बराबर V one plus V two बटा में दो कर देना है ना, माध्य यानी माध्य निकालना होता है, ठीक है। तो ये औसत चाल निकालने का मतलब यहाँ पर माध्य निकाल देना है, दो समय दिया रहे, दो चाल दिया होगा, एक ही समय अंतराल में वस्तु अगर भिन्न भिन्न चालों से चलता है तो उन दोनों का योग बटा में जितनी, मान लीजिए चाल दो है तो यहाँ पे बटा में दो से भाग दे देंगे, राइट, तो निकल जाएगा हमारा। नेक्स्ट देख लेते हैं। अब देखिए दोस्तों इसमें नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है हमारा कि यदि किसी कण की प्रारंभिक स्थिति एस वन हो, मान लीजिए कोई कण है कहीं स्थित है, वहाँ पर रुका हुआ है और उसका स्थिति जो है एस वन है तथा डेल्टा टी समय अंतराल में, है ना, डेल्टा टी का मतलब हो गया क्या, यहाँ पे परिवर्तित हो रहा है समय, है ना, या हम कहते हैं सूक्ष्म समय, है ना, समय अंतरालों में अंतिम स्थिति जो है एस टू है, ठीक, प्रारंभिक आपका स्थिति एस वन और अंतिम स्थिति क्या है एस टू, कब, डेल्टा टी समय के बाद में, ठीक ना। तब कण का औसत वेग क्या हो जाएगा, तो वी ए भी बराबर हो जाता है S two minus S one बटा में डेल्टा टी, राइट। तो ये आपका क्लियर आउट हो गया होगा। तो देखिए ये हम जो भी अभी पढ़े हम लोग असमान, असमान चाल के बारे में ही पढ़े हैं, है ना। तो जितना भी हमारा औसत चाल से रिलेटेड जितना भी अभी फैक्ट आया वो सब बता दिए, है ना। तो अब देखिए असमान चाल का दूसरा जो प्रकार होता है तात्क्षणिक चाल होता है, राइट। यहाँ पे ये तात्क्षणिक चाल जिसे हम लोग कहते हैं तो अब देखेंगे दोस्तों हम लोग तात्क्षणिक चाल, है ना, जिसे हम लोग पढ़ते हैं इंस्टेंटेनियस, ठीक, इंस्टेंटेनियस स्पीड, राइट। तो यहाँ पे देखिए कि तात्क्षणिक चाल क्या है, तो परिवर्तित चाल से गतिमान यानी कि असमान चाल से, परिवर्ती मतलब क्या होता है, असमान, ठीक। तो परिवर्ती चाल से गतिमान वस्तु की किसी क्षण, है ना, विशेष पर चाल उसकी तात्क्षणिक चाल कहलाती है। ध्यान दिया दीजिएगा। अब इसके बाद जो मोस्ट आने वाला है, ठीक, यदि वस्तु द्वारा अत्यंत सूक्ष्म समय अंतराल, यानी जो समय अंतराल है बहुत ही छोटा हो, लगभग delta t tends to zero, यानी कि जो डेल्टा टी है यानी जो समय है हमारा वो जीरो की तरफ अग्रसरित हो, जीरो ना हो, जीरो की तरफ अग्रसरित हो, में तय की गई दूरी डेल्टा यस हो, तब वस्तु का तात्क्षणिक चाल v is equal to क्या होगा, limit delta t tends to, इसको टेंड्स टू पढ़ा जाता है ना, या टेंडिंग टू भी पढ़ सकते हैं, लेकिन डेल्टा टी टेंड्स टू पढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा, राइट। क्या पढ़ेंगे हम लोग, limit delta t tends to zero delta S upon delta t, या इसी को अगर आप लिखना चाहते हैं, अगर ये नहीं लिखना चाहते हैं तो आप D S upon D T लिख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि परिवर्ती चाल से गतिमान वस्तु की किसी समय विशेष पर, वो समय जो विशेष हो, है ना, उस पर चाल उसकी तात्क्षणिक चाल या तात्कालिक चाल कहलाती है। कब? जब यदि वस्तु द्वारा अत्यंत सूक्ष्म समय अंतराल में तय की गई दूरी डेल्टा यस हो, तब वस्तु का तात्क्षणिक चाल जो होता है v is equal to D S upon D T या limit delta t tends to zero D S upon D T हो जाता है, राइट। तो हम लोग ये भी कह सकते हैं कि अत्यंत सूक्ष्म समय अंतराल में तय की गई जो दूरी होती है उसे ही हम लोग क्या कह देते हैं, तात्क्षणिक चाल कह देते हैं, है ना। तो चलिए तात्क्षणिक चाल से भी रिलेटेड जो था हमारा परिभाषा सारा समाप्त हो चुका है। तो अब चलते हैं हम लोग इस पर न्यूमेरिकल थोड़ा सा देख लेते हैं, है ना। उसके बाद आ जाते हैं फिर हमारा दूसरा जो टॉपिक था हमारा वेग से, है ना, वेलोसिटी, यानी कि एवरेज वेलोसिटी क्या है, तो उसके बारे में भी हम लोग रिलेटेड बहुत सारा हम लोग पहले वेग का परिभाषा जानेंगे तब जाकर, है ना। तो देखिए वीडियो बहुत ही मोस्ट होने वाला है और आप नोट्स बनाते रहिए, आपके लिए मैं बहुत काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ। तीन चार बुक्स से ये सारा हम टॉपिक जो है क्लियर आउट कर रहे हैं, राइट। तो हम सोच रहे हैं कि आपका एन सी ई आर टी के साथ साथ सारा बुक्स का जो है आ, जितना भी सिलेबस है जेईई मेंस वगैरह का भी, ये सब भी आपका क्लियर आउट हो जाए, राइट। तो यहाँ पे देखिए इस पर उदाहरण हमने ले लिया है कि एक व्यक्ति 10 किलोमीटर दूर स्थित ऑफिस 2.5 यानी अढ़ाई किलोमीटर प्रति आवर यानी एक घंटे में अढ़ाई किलोमीटर की चाल से चल रहा है कि नियत चाल से जाता है, ठीक।
एक व्यक्ति 10 किलोमीटर दूर स्थित ऑफिस में 2.5 किलोमीटर प्रति आवर की नियत चाल से जाता है तथा 4 किलोमीटर प्रति आवर की नियत चाल से लौटता है, ठीक है। यानी कि अढ़ाई किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वो ऑफिस जाता है, 10 किलोमीटर है उसका ऑफिस, और लौटता है जब तो वो अपना चाल 4 किलोमीटर प्रति आवर कर लेता है, यानी चाल को बढ़ा लेता है, ठीक। तो बोल रहा है कि पूरी यात्रा के लिए व्यक्ति का औसत चाल ज्ञात कीजिए, है ना। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो दिया हुआ है वो लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक व्यक्ति 10 किलोमीटर दूर स्थित ऑफिस, यानी कि ऑफिस कितना दूर है तो 10 किलोमीटर, यानी दूरी कितना दे दिया हमें, तो यहाँ पे लिखेंगे चूंकि दिया है दूरी बराबर 10 किलोमीटर। अब जब वो ऑफिस जाता है तो किस चाल से जाता है, अढ़ाई किलोमीटर प्रति आवर के हिसाब से, यानी कि वी वन का जो मान है हमारा अढ़ाई किलोमीटर प्रति आवर दे चुका है, ठीक। अब वो लौटता है कितने किलोमीटर से, तो 4 किलोमीटर प्रति आवर से, यानी वी टू का मान जो है 4 किलोमीटर प्रति आवर दे चुका है। तो बोल रहा है कि पूरी यात्रा में उसकी चाल औसत चाल ज्ञात करें, पूरी यात्रा के दौरान, है ना। तो यहाँ पे हमने वही हेडिंग लगा दिया, इसलिए पूरी यात्रा के लिए औसत चाल बराबर क्या होता है, अभी मैंने फॉर्मूला बताया है two V one V two बटा में V one plus V two. अब देखिए यहाँ पे रख देंगे सिंपली हम लोग, तो 2 रख दिया हमने, वी वन का मान कितना है तो अढ़ाई किलोमीटर प्रति आवर, तो यहाँ पे अढ़ाई रख दिया हमने। और फिर वी टू का क्या है मान, 4 किलोमीटर प्रति आवर, तो यहाँ पे 4 रख दिया हमने, बटा में क्या है हमारा तो V one plus V two, तो सिंपली अढ़ाई प्लस चार कर देंगे, है ना। अब इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा 6.5, और ऊपर क्या हमारा, ये हम लोग 2 में 2.5 से जब गुणा करेंगे तो 5 हो जाएगा, और 5 से 4 में गुणा करेंगे तो क्या होगा 20, और जब आप इसे डिवाइड करते हैं तो 3.07 किलोमीटर प्रति आवर आ जाएगा, है ना। चाल तो चूंकि आप जानते हैं ना किलोमीटर प्रति आवर में ही होता है या मीटर पर सेकंड में, लेकिन यहाँ पे देखिए कोई भी मीटर पर सेकंड नहीं दिया है तो किलोमीटर प्रति आवर ही हो जाएगा। चलिए तो अब वेलोसिटी की तरफ हम लोग चलते हैं, राइट। तो अब देखिए दोस्तों हम लोग वेग को देखेंगे, और वेग को इंग्लिश में कहा जाता है वेलोसिटी, है ना, वेलोसिटी कहा जाता है। तो चलिए वेग को समझते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देखिए कि जस्ट चाल जैसा ही परिभाषा होता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। वहाँ पे क्या कहा जाता है, आपको दूरी लेना था और यहाँ पर विस्थापन लेना है, है ना। तो चलिए पढ़ लेते हैं हम लोग। किसी गतिमान वस्तु की समय के साथ विस्थापन में परिवर्तन की दर को वस्तु का वेग कहते हैं, राइट। कहने का मतलब है कि वेग बराबर हम देख लेते हैं यहाँ पे, वेग बराबर विस्थापन बटा में समय अंतराल। कहने का मतलब है कि अगर विस्थापन में समय के अकॉर्डिंग अगर हम लोग परिवर्तन कर देते हैं तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वेग कहते हैं, है ना। तो यहाँ पे देखिए कि वेग को भी से सूचित किया जाता है और चूंकि हमारा जो विस्थापन है वो परिवर्तित होना चाहिए, है ना, समय के अकॉर्डिंग, तो हम लोग क्या करेंगे, परिवर्तित के लिए हम लोग डी लगा देते हैं, है ना। तो डी एस अपॉन क्या हो जाएगा, डी टी। चूँकि समय अंतराल है यानी समयों का अंतर है, तो वो कुछ भी समय हो तो उसे हम लोग क्या किससे सूचित कर देंगे, डी टी से, राइट। तो हमारा वेग बराबर क्या हो जाता है, भी बराबर तो D S upon D T. अब देखिए यहाँ पर कि चूंकि वहाँ पर क्या होता था कि चाल में केवल परिमाण होता था, दिशा नहीं होता था। चाल, चाल में क्या होता है, केवल परिमाण होता है। परिमाण मतलब मान होता है, है ना, खाली वैल्यू होता है उसमें, उसमें कोई भी डायरेक्शन या दिशा नहीं होता है, ठीक। लेकिन यहाँ पर क्या है वेग में कि वेग में आपका परिमाण के साथ साथ दिशा भी होता है, है ना। तो जैसे कि मैंने बोला कि दो मीटर पर सेकेंड की वेग से वस्तु पूर्व दिशा में जा रहा था, तो वो उस वस्तु का वेग दिया हुआ है। और मैंने केवल खाली किया, कहा कि वो वस्तु दो मीटर पर सेकंड के चाल से चल रहा है, तो किस डायरेक्शन में चल रहा है वहाँ पे दिशा का पता नहीं है, है ना, केवल परिमाण बता रहा है। और यहाँ पर क्या बता रहा है, दिशा भी बता रहा है। सो जिसमें दिशा और परिमाण दोनों हो उसे हम लोग सदिश कहते हैं। तो वेग कैसा राशि हो जाएगा, सदिश राशि होगा, ठीक। तो यहाँ पे देखिए वही हमने लिखा है कि चूंकि वेग में दिशा और परिमाण दोनों होता है, इसलिए क्या होता है कि वेग एक सदिश राशि होता है, है ना, ध्यान में रखिएगा। फिर इसका एसआई मात्रक क्या हो जाएगा, एसआई मात्रक तो विस्थापन क्या है, एक दूरी है एक प्रकार का, है ना। तो दूरी का, दूरी किस में मापते हैं तो मीटर में, और समय किस में मापते हैं, सेकंड में, है ना। तो एसआई मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड, प्रति इसको कहते हैं ना, बटे को ही प्रति कह देते हैं, राइट। अब विमीय सूत्र क्या हो जाएगा, जो चाल का है वही वेग का भी हो जाएगा, यानी एल टी माइनस वन हो जाएगा, राइट। अब देखिए यहाँ पर कि वेग का प्रकार आ जाता है, यानी टाइप्स ऑफ वेलोसिटी। तो अब देखेंगे दोस्तों वेग का प्रकार, है ना, टाइप्स ऑफ वेलोसिटी, जिसे हम लोग कहते हैं वेग का प्रकार। तो देखिए वेग का प्रकार, वेग भी दो प्रकार का हो जाता है ना, एक समान वेग जिसे हम लोग यूनिफॉर्म वेलोसिटी कहते हैं, और दूसरा हो जाता है हमारा असमान या परिवर्ती वेग जिसे हम लोग नॉन यूनिफॉर्म और वेरिएबल वेलोसिटी कहते हैं, है ना। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं एक समान वेग क्या है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी। तो यहाँ पे देखिए कि जब कोई वस्तु समान समय अंतरालों में समान रूप से विस्थापित होती है, जब कोई वस्तु समान समय अंतरालों में समान रूप से विस्थापित होती है ना, चाहे वो समय अंतराल कितना ही सूक्ष्म क्यों ना हो, तो उसका वेग जो होता है एक समान वेग कहलाता है, राइट। तथा वस्तु तथा वस्तु की गति एक समान गति कहलाती है। और जो ये वस्तु जिस गति से भी चलती है उस गति को क्या कहते हैं हम लोग, एक समान गति कहते हैं, है ना। इस प्रकार के यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि जब कोई वस्तु समान समय अंतरालों में समान रूप से विस्थापित होता है, चाहे वो समय अंतराल कितना भी सूक्ष्म क्यों नहीं हो, तो उसका जो वेग होता है एक समान वेग कहलाता है, ठीक। और इस वस्तु का जो ये गति होता है, है ना, वह यही वाला गति क्या कहलाता है हमारा, एक समान गति कहलाता है, राइट। तो अब देखिए दोस्तों, हम लोग देखेंगे असमान या परिवर्ती वेग, जिसे हम लोग कहते हैं non uniform or variable velocity, है ना। तो देखिए यहाँ पे कि जब कोई वस्तु समान समय अंतरालों में असमान रूप से विस्थापित होती है, यानी समान समय अंतराल में, यानी समय जो होना चाहिए समान होना चाहिए, अब विस्थापन जो है असमान हो या भिन्न भिन्न हो, है ना, असमान रूप से वो वस्तु विस्थापित हो रहा है, चाहे वो समय अंतराल कितना भी सूक्ष्म क्यों ना हो, तो उसका असमान या परिवर्ती वेग कहलाता है। तो उस वस्तु का जो वेग होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, असमान या परिवर्ती वेग कहलाता है, ठीक। तथा वस्तु की गति असमान गति कहलाती है, और इस प्रकार की जो वस्तु गति करती है उस पर इस गति को ही हम लोग क्या कहते हैं, असमान गति, राइट। अब देखिए यहाँ पर कि किसी वस्तु के असमान वेग को दो प्रकार से व्यक्त किया जाता है। जैसे वहाँ पे असमान चाल को दो प्रकार से व्यक्त किया गया था, उसी प्रकार यहाँ पर जो वेग होते हैं उसको भी असमान वेग, उसको भी दो प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। तो ये हमारा जो है पहला, तो पहला आ जाता है हमारा औसत वेग, जिसे हम लोग एवरेज वेलोसिटी कहते हैं ना, वेलोसिटी। तो यहाँ पे देखिए औसत वेग क्या है, तो असमान वेग से गतिमान किसी वस्तु के किसी निश्चित समय अंतराल में कुल विस्थापन तथा कुल समय का अनुपात उस वस्तु का औसत वेग कहलाता है। इसका मतलब समझ रहे हैं क्या? बस सिंपली औसत वेग किसे कहते हैं, तो कुल वस्तु, किसी वस्तु का या किसी गतिमान वस्तु के कुल विस्थापन तथा कुल समय के अनुपात को ही हम लोग औसत वेग कहते हैं, राइट। तो ये आपका क्लियर आउट हो गया होगा, औसत वेग बराबर कुल विस्थापन बटा में कुल समय। अब देखिए यहाँ पे दूसरा आ जाता है हमारा तात्क्षणिक वेग, जिसे हम लोग तात्कालिक वेग भी कहते हैं ना, इस तात्क्षणिक वेग को कहते हैं हम लोग इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, है ना, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। अब देखिए यहाँ पर कि तात्कालिक चाल क्या है हमारा, सॉरी तात्कालिक वेग क्या है। तो असमान वेग से गतिमान किसी वस्तु का किसी क्षण विशेष पर वेग उसका तात्क्षणिक वेग कहलाता है। अगर मान लीजिए कि यदि वस्तु का सूक्ष्म समय अंतराल डेल्टा टी, यानी कि कितना सूक्ष्म होगा, तो वो delta T tends to zero, यानी डेल्टा टी जो है जीरो की तरफ अग्रसरित होगा, है ना, जीरो नहीं होगा, राइट। में विस्थापन जो है डेल्टा एस हो। फिर से मैं बता रहा हूँ, यदि वस्तु का सूक्ष्म समय अंतराल डेल्टा टी में विस्थापन कितना हो, डेल्टा एस हो, तब उसका तात्क्षणिक वेग क्या होगा। तो तात्क्षणिक वेग को भी से सूचित करेंगे हम लोग, और भी बराबर होगा limit delta T tends to zero, है ना, delta S upon delta T, और इसी को लिख दिया जाता है D S upon D T. तो उम्मीद है ये सारा आपको टॉपिक समझ में आ रहा होगा, ठीक है दोस्तों। तो अब देखिए यहाँ पे कि इसमें कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट हो जाते हैं जो कि समझना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले अगर मैं बोलूँ कि विस्थापन और समय के बीच जो प्राप्त ग्राफ है उसको खींचिए, है ना। तो विस्थापन मान लीजिए कि कोई कण यहाँ पर था, है ना, तो मान लीजिए जब यहाँ पे था तो टी बराबर शून्य समय था, शून्य सेकंड था मान लीजिए, राइट, टी बर, टी वन बराबर, टी बराबर हमारा जीरो था, है ना। जब कण क्या किया कि यक्स वन विस्थापित हुआ तो समय आपका टी वन था, टी वन समय पर क्या हुआ, वस्तु यहाँ पे विस्थापित हुआ, और इसी प्रकार टी टू समय पर वस्तु एक्स टू पर बिंदु पर पहुँच गया। तो अब मैं पूछूँ आप लोगों से कि तो इसका वेग क्या होगा, है ना। तो आप देखिए यहाँ पर कि ये हमारा वाई अक्ष जो है विस्थापन को प्रदर्शित कर रहा है, और ये जो यक्स एक्सिस है आपको ये समय को भी प्रदर्शित कर रहा है ना। तो यहाँ पे देखिए कि हम यक्स अक्ष के समांतर ये बिंदु को हम खींचते हैं, है ना, ये रेखा को बढ़ाते हैं तो ये, और वाई अक्ष के समांतर टी वन जहाँ है बिंदु, उससे उसके समांतर हम लोग क्या करते हैं, उससे हम लोग एक रेखा ड्रा करते हैं। ये दोनों जहाँ काटती है वहाँ पे मिला देते हैं हम लोग, वो बिंदु हम लोग यहाँ पे दे देते हैं, ठीक। उसी प्रकार एक्स टू तो यहाँ पर जो ये आप ग्राफ देख रहे हैं, इन दोनों बिंदुओं को जो मिलाएंगे हम, ये वाला ग्राफ, ये जो होता है ये वेग को प्रदर्शित करता है, राइट। और ये आपका ढाल भी कहलाता है, है ना। तो हमारे कहने का मतलब कुल मिलाकर ये है कि ये ढाल जो है जितना अधिक होगा वेग भी क्या होगा, वस्तु का अधिक होगा, और ढाल जितना ही कम रहेगा उतना ही आपका क्या होगा, वस्तु का वेग कम होगा, राइट। इसी प्रकार हम लोग चाल को भी कह सकते हैं, है ना। अगर हम लोग दूरी और समय के बीच अगर ग्राफ खींचते हैं तो वो भी इसी प्रकार प्राप्त होगा। तो ये हमारा क्या है कि विस्थापन और समय को लेके वेग का हम लोग समय ग्राफ, ये ग्राफ जो है हमने खींचे डाला, राइट। तो चलिए इसको, इसमें जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है उसको पढ़ लेते हैं हम लोग। तो दिया हुआ है कि किसी दिए गए समय अंतराल में, है ना, ये हम टी वन और टी टू समय अंतराल ले लिए हैं, ठीक। बोल रहा वही कि किसी दिए गए समय अंतराल में दो बिंदुओं के बीच किसी कण का औसत वेग स्थिति समय ग्राफ द्वारा दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली सरल रेखा के ढाल द्वारा प्राप्त किया जाता है। जो वेग है वो क्या किया जाता है कि किसी कण का मान लीजिए कि कोई समय अंतराल टी वन और टी टू है और ये विस्थापित हो रहा है एक्स वन और एक्स टू, तो हम लोग जो ये ग्राफ खींचते हैं वो किसको प्रदर्शित करता है, तो वेग को प्रदर्शित करता है, ठीक। तो वही हमने यहाँ पे लिख दिया है। तो अब देखिए इस ग्राफ के बारे में कि यक्स अक्ष के अनुदिश, यानी एक्स एक्सिस ये वाला मान ले और वाई एक्सिस ये है, है ना। तो यक्स अक्ष के अनुदिश यानी उसी के दिशा में गतिमान एक कण की गति का ग्राफ में प्रदर्शन, है ना, ये प्रदर्शित है हमारा कि वो जो भी कण है टी वन टी टू समय से एक्स वन एक्स टू विस्थापित हो रहा है तो उसका जो ग्राफ होगा ये कुछ इस प्रकार होगा। तो इसे आप दिमाग में रखे रहें क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव में आ जाता है, है ना। चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग कि फैक्ट नंबर दूसरा क्या है हमारा कि वेग समय ग्राफ का क्षेत्रफल विस्थापन को प्रदर्शित करता है। ये ध्यान में रखिएगा, वेग समय ग्राफ का क्षेत्रफल विस्थापन को प्रदर्शित करता है। और वहीं पे अगर हम लोग देखें कि चाल समय ग्राफ का क्षेत्रफल किसको प्रदर्शित करेगा दोस्तों, तो दूरी को, है ना। और आप जानबे करते हैं कि चाल बराबर दूरी बटा में समय, उसी प्रकार वेग बराबर विस्थापन बटा समय, तो आपको फटाक देना याद आ जाएगा, है ना। तो ये उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। चलिए न्यूमेरिकल हम लोग देख लेते हैं इसी पर। अब देखिए यहाँ पे कि उदाहरण हमारा है, ये जेईई मेंस का क्वेश्चन है, है ना। तो देखिए ये भी बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि माना किसी का क्षण यानी कोई समय है टी पर वो समय क्या है हमारा टी, पर एक कण का स्थिति सदिश यानी वेक्टर आर जो है वो दिया है x i cap plus y j cap plus z k cap है, तब कण का वेग ज्ञात कीजिए, है ना। अब बोल रहा है कि मान लीजिए कि कोई कण जो है किसी क्षण यानी टी समय पर उस कण का स्थिति जो है, स्थिति सदिश vector r is equal to x i cap plus y j cap plus z k cap है, है ना। तब बोल रहा है कि उस कण का वेग ज्ञात कीजिए। तो स्थिति सदिश का मतलब ये क्या है हमारा विस्थापन है, है ना। विस्थापन का ये सदिश आपको दे, सदिश वेक्टर रूप में दे चुका है, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे कि चूंकि दिया हुआ है vector r is equal to, इसको वेक्टर पढ़ते हैं हम लोग, तीर को क्या पढ़ते हैं, वेक्टर, राइट। तो vector r is equal to x i cap plus y j cap plus k z k cap, इसको कैप पढ़ते हैं, है ना। ये जो आप देख रहे हैं टोपी जैसा, इसे कैप पढ़ेंगे, राइट। तो यहाँ पे देखिए अब हम लोग क्या करते हैं कि आप जानते हैं कि विस्थापन में अगर हम लोग परिवर्तन कर दें तो वही क्या कहलाता है, वेग कहलाता है। तो हम लोग समय के अकॉर्डिंग ही तो विस्थापन में परिवर्तन होगा किसी भी वस्तु के। तो हम लिखेंगे टी के सापेक्ष दोनों तरफ अवकलन करने पर, अवकलन का मतलब होता है वृद्धि करने पर, है ना। अवकलन का मतलब ही क्या होता है, वृद्धि करना। और आप क्लास ट्वेल्थ में जाएंगे, वहाँ पर अगर आप लोग अवकलन या class 11th में ही आपका तेरह अध्याय जो है, है ना, लेसन थ्री जो तेरह जो है उसमें क्या होगा आपका, ये अवकलन से रिलेटेड जितना भी है उसमें बता दिया जाता है, है ना। तो चलिए वो देख लीजिएगा, लेकिन यहाँ पे मैं समझा दे रहा हूँ, ठीक। जब टी के सापेक्ष हम लोग जिसके सापेक्ष में करते हैं, जिसके रिस्पेक्ट में, वो बटा में रहता है, है ना। तो क्या है यहाँ पर वेक्टर आर मैंने यहाँ पे लिख दिया और डी अपॉन डी टी हमने लिख दिया यहाँ पर, यही क्या हो जाएगा, तो आर में टी के सापेक्ष अवकलन हो जाएगा, है ना। यानी कि विस्थापन में परिवर्तन होगा किसके सापेक्ष में, समय के सापेक्ष में, बराबर। अब बराबर किधर क्या है, यक्स, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग d x upon d t, और ये यूनिट वेक्टर क्या हो जाएगा, आई कैप, ठीक। उसके बाद फिर प्लस है तो प्लस दे देंगे, वाई का हम लोग करेंगे अवकलन तो d y upon d t, और ये क्या हमारा जे, तो जे कैप लिख दिया हमने उसी तरह। फिर ये क्या हो जाएगा प्लस, यहाँ पे जेड है तो लिखेंगे हम लोग d z upon d t, और ये क्या हो जाएगा के कैप, राइट। अब देखिए कि ये विस-, विस्थापन में परिवर्तन का, परिवर्तन का दर क्या कहलाता है, वेग। तो सिंपली यहाँ पे वेग भी से सूचित कर देंगे, वेक्टर भी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा उसी तरह उतार देंगे। तो ये हमारा था कुछ इसका ये जो है आंसर है और ये पूरा का पूरा आप इसका स्क्रीनशॉट बढ़िया से ले लीजिएगा, है ना। तो उम्मीद है पूरा समझ में आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपके पास पहुंच सके, ठीक है। और सब्सक्राइब कर लेते हैं तो इसमें सब्सक्राइब का कोई पैसा वैसा नहीं मिलता है, ना ही कोई पैसा लगता है, ठीक है। और उसके केवल खाली सब्सक्राइब कर लेने से ही कोई फ़ायदा नहीं है। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को, है ना, जो घंटा का हमारा सिंबल होता है उसे दबा दीजिएगा, क्योंकि यही मैं वीडियो डालूंगा ना वो आप तक तुरंत पहुंचेगा, है ना, उसका नोटिफिकेशन आपके ईमेल आईडी के थ्रू, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों। तो अगर आप सभी देखना चाहते हैं वीडियो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में उसे ज़रूर जांच करें, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।
यदि आप सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि जितना भी आने वाला नोटिफिकेशन है सब मिल सके। और यदि सभी वीडियो देखना चाहते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं प्लेलिस्ट में सारा पड़ा हुआ है वीडियो, इसका सभी वीडियो अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें जिसमें सारी वीडियो अवेलेबल है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।